दोस्त वो कहते हैं ना बड़े लोगों के बड़े शौक होते हैं और बड़ी बाते एशिया की सबसी बड़े बिजनिसमेन और अमीर वेक्ती, मुकेश अंबानी की पतनी नीता अंबानी किस तरह अपना जीवन बिताती हैं ये जानकर आपकी होश उड़ जाएंगे नीता अंबानी किसी महारानी से कम नहीं इनकी सुभे की चाय लगबग 3,00,000 रुपे की होती है इस चाय की इतनी कीमत होने के पीछे एक कारण है और वो ये है कि जापान के सबसे पुराने क्रॉकरी ब्रेंड नौरी टैक के कप में वह चाय पीती है नौरी टैक कप सोने से जड़ा होता है जिसके एक कप की कीमत 3,00,000 रुपे है नीता अंबानी के ज्यादतर पर्स 5,00,000 रुपे से कम नहीं होते साथ ही कई बार पर्स पर खास कीमती हीरे भी देखे गए हैं जो इनकी कीमत और बढ़ा देते हैं नीता अंबानी जिस सैंडल और साड़ी को एक बार पहन लेती है उसे अपने शरीर पर कभी दोबारा नहीं डालती इन सैंडलों की कीमत 3,00,000 और साड़ी की कीमत 3,00,000 से कम तो बिलकुल नहीं होती अगर नीता अंबानी को कभी ज़्यादा दूरी का सफर तै करना होता है तो इसके लिए वह अपने प्राइविट जैट का इस्तिमाल करती है और पास की दूरी के लिए लगजरी गाड़िया इनकी शान में तैयार खड़ी रहती है जिनकी कीमत 25,00,000 से शुरू होती है नीता अंबानी को बच्चों को पढ़ाना काफी पसंद है इसलिए उन्होंने रिलाइंस की पातांग गंगा प्लांट के नजदीक एक स्कूल भी खोला इसके बाद जामनगर में और दक्षणी मुंबाई में धीरू भाई अंबानी इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना भी की धीरू भाई अंबानी मुकेश अंबानी के पिता और नीता अंबानी के ससूर थे मुखेष अमबानी की पतनी होने की वजय से नीता अमबानी आज 2,60,00 करोड की संपत्ती की मालकिन है साथ ही रुलाइंस फाउंडेशन में वह फाउंडर की कुर्सी संभालती हैं और IPL में मुंबई इंडियन्स की मालकिन भी नीता अमबानी ही है नीता अम्बानी को डांस का भी काफी शौक है शास्त्रिय निरत्य में नीता काफी निपुण है नीता अम्बानी पहली ऐसी भारतिय मैला है जिने 4 अगस्त 2016 में International Olympic Committee के सदस्य की रूप में चुना गया था नीता अम्बानी के पास दुनिया का सबसे महंगा फोन है ये एक ऐसा फोन है जिसकी कीमत जानकर आपके होश उड़ जाएंगे ये फोन है iPhone 5 Black Diamond जिसे बनाया है विश्व विख्या डिजाइनर Stuart Hughes ने जो ये फोन अपने खास ग्राहकों के लिए बनाते है इस फोन की कीमत 10 लाग डॉलर यानी 7 करोड भारती रुपए है इस फोन में खास और दुरलभीरे इसे इतना महंगा बनाते हैं जो नीता अम्बानी की शान और शौकत और ज़्यादा बढ़ा देते हैं शादी से पहले नीता अम्बानी इतनी ज़्यादा अमीर नहीं थी वह एक मिडल क्लास फैमली से ब्लॉंग करती थी पर मुकेश अम्बानी से शादी करने के बाद नीता की किस्मत पलट गई नीता अम्बानी की एक बेहन भी है जिसका नाम ममता दलाल है और वह धिरुभाई अम्बानी इंटरनेशनल स्कूल में बच्चों को पढ़ाती हैं नीता अम्बानी ने हाल ही में एक ऐसा रोबोट खरीदा है जिसे शायद और कोई नहीं खरी सकता ये आम रोबोट तो बिलकुल नहीं ये एक सैक्स मेल रोबोट है और इसे नीता अम्बानी ने सिर्फ अपने लिए ही खरीदा है इस रोबोट की कीमत 100 करोड है ये रोबोट किसी इनसान से कम तो बिलकुल भी नहीं ये रोबोट किसी भी औरत की वो सारी जरूरते पूरी कर सकता है जो एक आदमी करता हो जी हाँ आप सही सोच रहे हैं